उत्तराखंड के कोटद्वार में टाइगर ने एक युवक को अपना शिकार बना लिया है। घटना द्वारी खाल की है, जहां अपनी बकरी चराने के लिए गए बागी गांव के युवक पर टाइगर ने हमला बोल दिया। टाइगर ने हमले में युवक की मौत हो गई। मृतक की पहचान पृथ्वी चंद के रूप में हुई, जिसकी उम्र 28 साल थी। जानकारी के मुताबिक घटना गुरुवार शाम करीब चार बजे की है, जब पृथ्वी बकरी चराने के लिए नयार नदी पुल पार कर मोतौली पास गया था, जहां टाइगर ने उस पर हमला बोल दिया। युवक का शव बरामद हो चुका है। राजस्व विभाग ने शव को पोस्टमार्टम के लिए पौड़ी भेज दिया है। कुंभ के दौरान कोविड जांच फर्जीवाड़े के मामले में फर्म और लैब पर शिकंजा कसने के साथ ही आपको मेला प्रशासन से जुड़े अधिकारियों को नामजद किए जाने की तैयारी है। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने पहले से दर्ज मुकदमे में गैर जमानती धारा चार सौ सड़सठ बढ़ाई है। कोविड जांच फर्जीवाड़े में नामजद की गई Max corporate service Delhi, Nalwa lab Hisar, doctor Lalchandani lab central Delhi के संचालकों से एसआईटी की टीम लगातार पूछताछ कर रही है। आरोपी फर्म और लैब के प्रतिनिधियों का आमना सामना कराया जा रहा है। आठ दिनों से मैक्स के पार्टनर शरद और मलिका पंत, नलवा लैब हिसार के संचालक नवतेज नलवा, डॉक्टर लाल चंदनी लैब के संचालक अर्जन लाल चंदानी और उनके बेटे पवन लाल चंदानी और डी, डीलर अनुदेश गोयल से हुई पूछताछ के बाद अब पुलिस के हाथ कुछ कड़ियां लगी हैं। मालूम हो कि मुख्य चिकित्सालय डॉक्टर एस के झा की तहरीर पर महामारी अधिनियम तीन आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की तिरपन धारा 120 बी, एक सौ अट्ठासी, दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर और 420, 468 और 471 धाराओं में नगर कोतवाली पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया था। अब एसआईटी की टीम ने दर्ज मुकदमे में चार सौ सड़सठ धारा भी बढ़ा दी है। बताया गया कि एसआईटी की जांच में सामने आया है कि कूटर चना कल फर्जी दस्तावेज बनाए गए हैं। ऐसे में अब मेले प्रशासन से जुड़े अधिकारियों पर भी मुकदमे दर्ज हो सकते हैं। इस धारा के बढ़ने से फर्म और लैब संचालकों के साथ ही मेला प्रशासन के कुछ अधिकारियों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। एसआईटी के प्रभारी राकेश रावत ने बताया कि कोरोना जांच घोटाले में लगातार जांच की जा रही है। सिक्किम में सेना की गाड़ी खाई में गिरने से कुमाऊं रेजिमेंट में तैनात काशीपुर निवासी जवान हिमांशु नेगी शहीद हो गए। उनकी शहादत की खबर मिलते ही परिवार में कोहराम मच गया। शहीद जवान का पार्थिव शरीर शुक्रवार देर रात तक काशीपुर पहुंचने की संभावना है। नियति का खेल देखिए कि 2 जुलाई को शुक्रवार के दिन ही हिमांशु का जन्मदिन भी है। हिमांशु नेगी की नियुक्ति 27 मार्च 2019 को सात कुमाऊं रेजिमेंट में बतौर सिपाही हुई थी।
जम्मू कश्मीर में रहने के बाद वो वर्तमान में पश्चिम बंगाल की बीनागुड़ी पोस्ट पर तैनात थे। 45 दिन का अवकाश पूरा करने के बाद हिमांशु 2 जून को ही ड्यूटी पर लौटे थे। बुधवार सुबह 11 बजे रेजिमेंट के कमांडिंग ऑफिसर ने हिमांशु की शहादत की खबर उसके परिजनों को दी। शहीद नेगी के पिता हीरा सिंह ने बताया कि हादसे में शहीद और घायल हुए जवान सेना के ट्रक में सवार थे। ये गंगटोक की तरफ जा रहे थे। 17 मील के निकट वाहन असंतुलित होकर 600 फीट गहराई खाई में जा गिरा। पिता हीरा सिंह ने बताया कि शुक्रवार देर रात तक बेटे का शव काशीपुर लाए जाने की उम्मीद है। 2 जुलाई को शुक्रवार के दिन शहीद जवान हिमांशु नेगी का 21वां जन्मदिन है और इस दिन उनका शव उनके घर पहुंचेगा।